अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर तमाम जो महिलाएं हैं वो इकट्ठा हुई हैं और उनसे बात कर लेते हैं। चूंकि समाज को पुरुष प्रधान समाज कहा जाता है, लेकिन कानून में जो महिलाओं को अधिकार दिए गए हैं, क्या उनका सदुपयोग या ठीक से उपयोग किया जाता है? तमाम महिलाएं हैं, जागरूक महिलाएं हैं, इनसे बात कर लेते हैं। शुरुआत आपसे कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम अंबिका शर्मा है।
अंबिका जी, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, कैसे देख रहे हैं आज का दिन खासतौर से महिलाओं के लिए?
देखिए, मैं बहुत गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ कि आखिर हमारे लिए भी एक दिन संविधान में बनाया गया है और बहुत अच्छा लगता है। इस दिन सभी महिलाएं इकट्ठी होती हैं और जगह-जगह कार्यक्रम के माध्यम से उनको सम्मानित भी किया जाता है।
सम्मानित जगह जगह किया जाता है, क्या केवल सम्मान तक की ही चीजें होनी चाहिए या जो अधिकार हैं उनको लेकर सजग होना जरूरी है महिलाओं को?
अ, मुझे लगता है कि केवल सम्मान ही काफ़ी नहीं है जो हम आपस में मिलकर ये दिवस मनाते हैं। इसका असली मीनिंग ये है कि हम घर पे जाके उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट भी करें, हम वैल्यू समझें कि हमारे घर में जितनी फीमेल्स हैं उनका क्या योगदान रहा है और उन्होंने किस तरह हमारे घर की उन्नति में पार्टिसिपेट किया है। तो हम घर जाके उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें और अपने घर की महिलाओं का सम्मान और उनके राइट्स की प्रोटेक्शन करें।
जिस तरह से मोदी सरकार लगातार काम कर रही है, खासतौर से महिलाओं को सम्मान दिलाने के लिए नारी शक्ति अभिनंदन बिल, बिल लेकर आए, उसके बाद में 33% जिस तरह से आरक्षण अब राजनीति में खासतौर से विधानसभा और लोकसभा में कितना सम्मान बढ़ता हुआ महिलाओं का?
ये तो बहुत खुशी की बात है कि मोदी जी ने 33 परसेंट महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया है और महिलाओं को समान अधिकार मिलना चाहिए। इसके अलावा मैं आज के दिन के बारे में एक बात और कहना चाहूँगी कि महिला दिवस मनाया क्यों जाता है। महिला दिवस सेलिब्रेट करने का मतलब ही यही होता है महिलाओं को जागरूक करना, उनके अधिकारों के बारे में बताना। और ये प्रोग्राम जब शुरू हुआ था तो सरोजिनी नायडू जी ने के जन्मदिन से ही शुरू हुआ था। सरोजिनी नायडू जी ने सबसे पहले तो उन्होंने, वो एक कवित्री थी, उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था और महिलाओं को अधिकार दिलवाए थे। वो हमारे भारतवर्ष की पहली राज्यपाल भी बनी थी। तो ये दिन उनको, उन्होंने महिलाओं को अधिकार दिलाने के लिए आ, किया था, तो इसीलिए ये दिन महिला दिवस मनाया जाता है।
महिलाओं को कानून में तो अधिकार मिल गए, क्या समाज में अधिकार अभी पाना बाकी है या महिलाएं अब इतनी मजबूत हैं, संभल हैं कि अब अधिकार जितने हैं उनको छीन के ले भी ले सकती हैं?
महिलाओं के पहले तो सभी महिलाओं को महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और अंबिका जी को भी और सीपी यादव जी को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन्होंने इस प्रोग्राम को आज आयोजित किया। और आपका क्वेश्चन है, देखिए आजकल महिलाएं हर फील्ड में सशक्त हो गई हैं और पहले तो मोदी जी ने उनको 33 परसेंट का आरक्षण दिया और आज महिलाएं इतनी सशक्त हैं कि वो अपना अधिकार लेना बहुत अच्छे से जानती हैं।
अधिकार लेना अच्छे से जानती हैं, क्या अभी और भी लगता है आपको कि समाज में कमी है जो पूरा होना जरूरी है? कोई रिक्त स्थान ऐसा लगता है जिसको भरा जाना महिलाओं के लिए जरूरी है?
जी बिल्कुल, अभी मेट्रो सिटीज़ में हम कह सकते हैं कि जो महिलाएं हैं वो जो मेट्रो सिटीज़ हैं वहाँ पे जो महिलाएं हैं वो ज़्यादा जागरूक हैं, लेकिन गांव में, कस्बों में अभी भी बहुत काम होने की ज़रूरत है। अभी भी जो वहाँ की महिलाएं हैं उन्हें अपने राइट्स के बारे में नहीं मालूम है, वहाँ पे उनके साथ कोई अच्छा व्यवहार, बराबरी का व्यवहार आज भी नहीं होता है, तो इसलिए अभी भी बहुत काम होने की ज़रूरत है।
निश्चित तौर से देखिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है और ऐसे में तमाम, जी हाँ, कुछ बता कह रहे थे आप, बताइए
मैं अ, कुछ अलग बात कहना चाह रही हूँ।
बताइए बताइए।
यहाँ सभी ने कहा कि महिलाएं सशक्त हो रही हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं एक अ, विधि अधिवक्ता अ, लोगों को, बच्चों को पढ़ाती हूँ और विधि अ, शिक्षिका भी हूँ। उस परिप्रेक्ष्य में जब मैं देखती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि स्त्री तुम पुरुष ना बन पाओ। बस एक लाइन मैं उनको ये कहना चाहती हूँ, जो आज ये महिलाओं ने पुरुष बनने की जो दौड़ बना दी है ना, उससे भारत की जो संस्कृति है वो चरमरा गई है। तू सहज है, सरल है, अपना वही स्वभाव रख, अपना वही संस्कार रख और उसके माध्यम से तू समाज को संदेश दे। स्त्री तू पुरुष ना बन पाएगी, इसलिए इस दौड़ में शामिल मत हो।
बड़ी बात कह रही हैं, बिल्कुल। देखिए, बेशक अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हम मना रहे हों, लेकिन इसमें जो अधिकार महिलाओं के हैं उन्हें पाना अभी बाकी है। लेकिन इसके साथ साथ में जिस तरह से कि स्त्री तो कभी पुरुष नहीं बन पाएगी, यानी कि जो सामाजिक एक ताना बाना है उसको भी लेकर आगे बढ़ना होगा। फरीदाबाद से देवेंद्र कौशिक, इंडिया न्यूज़।